आज सुरों का कारवां थम गया। भारत की स्वर कोकिला आदरणीय भारत रत्न लता जी का आज प्रातः मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में प्रातः निधन हो गया। उनके चाहने वालों का विश्व ही में पूरे शोर की लहर दौड़ पड़ी। पूरा भारत मर्माहत हो गया। हमारा Udaipuri vlog उन्हें श्रद्धांजलि और शुद्ध श्रद्धा सुमन अर्पित करता है। लता जी का जन्म 28 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को को हुआ। वो गोमांतक मराठा समाज परिवार में मध्य प्रदेश में इंदौर शहर में में पंडित दीनानाथ मंगेशकर के यहाँ इनका जन्म हुआ था। उनके पिता रंगमंच के कलाकार एवं गायक थे। लता जी एक भाई और चार बहनें हैं। उनके पिता का देहांत 1942 में हुआ। तब लता जी की आयु मात्र तेरह वर्ष की थी और इसी आयु में उन्होंने अपने परिवार की पूरी ज़िम्मेदारी उठा ली। उनके कंधों पर पूरे परिवार की ज़िम्मेदारी आने के बाद भी उन्होंने एक स्वर के संगम और एक राष्ट्र के लिए अपने भावनाओं से ओतप्रोत गीत, हमेशा राष्ट्रीय गीत भी गाए, जो कि आज भी हमें उन्नीस सौ बासठ की लड़ाई में जो गाया हुआ गीत हमें सिपाहियों को और देशवासियों को नई प्रेरणा देता है। लता जी के बारे में एक और बात हम बताना चाहेंगे कि वो ऐसी एकमात्र गायिका हैं जिन्होंने छत्तीस से अधिक भाषाओं में के गीतों को अपने सुरों से सजोया है, जो अपने आप में कीर्तिमान है। लता जी के जन्म के समय उनका नाम हेमा रखा गया था, जिसे बदलकर लता जी के पिता ने, दीनानाथ जी ने अपने एक नाटक भाव बंधन किरदार की इतना पसंद आया इस किरदार का किरदार कि उन्होंने लतिका के नाम पर उनका नाम लता जी रख दिया। लता जी मुंबई के प्रभु कुंज में रहती थी। उनके निधन पर कृतज्ञ राष्ट्र ने नमन करते हुए दो दिनों का राष्ट्रीय शोक घोषित किया है और दो दिनों के लिए हमारा राष्ट्रीय ध्वज झुका रहेगा उनके लिए। आज पूरा राष्ट्र सरस्वती पूजा के विदाई के अवसर पर सरस्वती जी के साथ ही उनकी विदाई के बेला में आहत है। उनकी कमी कभी पूर्ण नहीं हो सकती है और राष्ट्र के लिए उनका योगदान भुलाया नहीं जा सकता है। वो भारत रत्न ही नहीं, अनेकानेक रत्न जो भारत में दिए जाते थे, राष्ट्रीय स्तर पर सभी रत्न उनके नाम पर है और हमें लगता है इनके जैसा गायक की क्षति कभी पूर्ण नहीं होगी और उनकी कमी हमें आजीवन खलती रहेगी।